भारत के जीत के बाद पटनवासियों में काफी खुसी है और हमारे साथ युवा हैं उनसे बात करते हैं भारत चार विकेट से पाकिस्तान को दूर चटा दी है और बात करते हैं कैसा लगा मैं चाप को जब जीत हुई भारत थी बहुत बढ़िया मतलब बिराट कोहली ने अपने इनिंग से देशवासियों की दिपावली की खुसी दोगुना कर दिया है और साथी साथ पाकिस्तानियों को इतनी संदार तरीका सा धुलाई उन्होंने किया है यह उनके लिए हमेशा यादगार रहेगा हर्दिक पांडिया यह उसके बाद बैटिंग को अच्छा दिया और इस जीत में हर्दिक पांडिया कभी बहुत बारा मतुपध्ण योगदान है और एक मैच जिटेस्टरीके से लास्ट ने कुछ गया था लगा कि मैच टाइउ हो जाएगा हो सकता है कि सुपर उबर में चला जाए किस तरीके के रोमांच लगा कि कैसे लगा कि देखिए जब बिराट को लिएसा प्लेयर क्रीच पे हो तो जीत कोई हो के ही रहता फिर बहुत बरिवात नहीं जीत ही जाते हैं लोग दिवाली जो सा इसमार दिवाली हम लोग मनाएंगे और भी हुआ हमारे साथ बात करने के लिए कैसा रहा जीत जिस तरीके से बहुत ही अच्छा रहा बहुत ही सांदार रहा हमारे दो क्रिकेटर बिराट कोली और पंडिया जिनों ने अच्छा इनिंग खेला और भारत को अच्छे मैंच में रोमांच हम लास्क बॉल तक बना रहा हैं किस तरीके से लगा कि मैच हम हाथ से एक बात लगा कि इसलिप कर जाएगा जिसे दिने सकार्टी के आउट हो गया है मैच में यह सब होता ही रहता है लेकिन मैचों को बहुत अच्छे तरीका से बिराट कॉली ने सूज इवहाली के औस्षा पर बहुत बढों है हैं और हम प्यत्रीय उन्होंने खेला बहुत हैं वहर बहुत अच्छा घ्रीया पाड़ी पहुत अच्छा कफिन है काफी जादा बहुत जादा आधा पतनवासित काफी कुसी है भारत ने पाकिस्तान जाए फॉक्त मैं बधायों दनेबाद देना चाहता हूँ उन्होंने सभी सदसों मिलकर जिताने में योगदान दिया है अब ऐसे भी मैं इतना करना चाहता हूँ कि टीवी जदा टूटेगा और मौका मौका बस आप जानते हीए जदा टीवी टूटेगा तो सुना आपने कहा है कि टीवी बहु सकती है कि भारत जिस तरीके से विराट कोली ने अच्छी पारी के लिए तो कहीं न कहीं हमारी जीत पक्किति और दिवाली हमसे पहुत जबर्दस्त मनेगी पटना सिराजीव कमल बाइसकोप के लिए